Hello all, welcome to Magnet Brains. मैं रिया चौहान, आपकी दोस्त और होस्ट फॉर Social Science. आज आपके 20 मिनट रिवीजन एक्सप्रेस में लेकर आई हूँ Globalisation and the Indian Economy. तो ये वाला चैप्टर आपका घूमता है अराउंड अराउंड Globalisation. Globalisation क्या होता है? हमारा ग्लोब होता है, ठीक है। अब ग्लोब पे क्या है, अलग-अलग कंट्री है। अब ये कंट्री जब एक दूसरे से जितनी ज़्यादा जुड़ी रहेगी, जितनी ज़्यादा इंटरकनेक्टेड रहेगी, यानी कि इधर कुछ हुआ तो उधर पहुंच गया, उधर कुछ हुआ तो उधर पहुंच गया, इधर कुछ हुआ तो इधर असर हो गया, है ना। जितनी ज़्यादा इंटरकनेक्टेड रहेगी, ये जो पूरी प्रोसेस है इंटरकनेक्टेडनेस की, इंटर कनेक्शन की, इसको क्या कहा जाता है? Globalisation कहा जाता है। अब इसका इंडियन इकोनॉमी के ऊपर क्या इम्पैक्ट करता है, क्या मार्केट होता है, क्या नहीं, इन सारी चीज़ों के बारे में हम बात कर लेते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें तो देखते हैं हम कि प्रोडक्शन जो है वो कंट्री के अक्रॉस होने लगा है। पहले के ज़माने में वो ज़माना गया जब एक आध ही, अ, एम्बेसडर या फियाट हमारे यहाँ पे रोडों पे चलती रहती थी। अब आप देखो एक जगह पे कोई सा मॉडल आया तो दूसरी जगह पे फट से वो पहुँच जाता है, है ना। मतलब बहुत हज़ारों मॉडल आपको दिखेंगे गाड़ियों में, मोबाइल फ़ोन्स में, हर चीज़ में। तो हमारा मार्केट जो है वो विद इन ईयर ट्रांसफॉर्म हो गया है। किसके कारण? कारण है एमएनसीज। एमएनसीज क्या करने लगी है, ये मल्टीनेशनल कॉर्पोरेशंस है, मल्टीनेशनल कंपनीज है, जो क्या करती है, अपना प्रोडक्शन एक से दूसरी कंट्रीज में सेटअप करती हैं। यानी कि अगर मैं, मेरी कोई एमएनसी है, यानी कि मेरी कोई कंपनी है, तो अगर मैं अपनी कंपनी का प्रोडक्शन इंडिया के बाहर भी दूसरे देशों में करने लगूं तो मेरी कंपनी क्या कहलाएगी, एमएनसी कहलाएगी। तो इससे क्या होगा, ये वाली कंट्री जिस कंट्री में मैंने स-, एक और यूनिट लगाई है, उसमें एक और यूनिट लगाई है और दूसरी कंट्री में एक और यूनिट लगाई है, तो ये कंट्री एक दूसरे से कनेक्टेड हो जाएंगी ना। बस समझ में आया कि नहीं? प्रोडक्शन ध्यान रखना है, प्रोडक्शन जो है वो फैलने लगा है। पहले सामान तो जाता था, फिनिश्ड गुड जाता था, मतलब यहाँ पे पूरा सामान बन जाएगा, टोटल पैकेजिंग वैकेजिंग सब हो जाएगी, फिर वो दूसरे देश में जाती थी, ठीक है, ये अलग चीज़ है। लेकिन अब एमएनसी क्या करने लगी है, प्रोडक्शन, जैसे कि जूता है तो यहाँ पे सोल बनाया है, दूसरी कंट्री में लेदर बनाया है, तीसरी कंट्री में लेस लगा रहे हैं, चौथी कंट्री में पैकेजिंग करवा रहे हैं, ऐसा फिर किसी कंट्री में भेज रहे हैं। तो ये प्रोडक्शन कंट्रीज में जो है वो फैलने लगा है, प्रोडक्शन अक्रॉस कंट्रीज होने लगा है, इसीलिए Globalisation बढ़ गया है। किसके कारण? एमएनसी के कारण, ठीक है। फिर हमको देखने को मिलता है कि ये जो प्रोडक्शन अक्रॉस कंट्रीज है ये इंटरलिंक भी हो गया है। इंटरलिंक कैसे हुआ है कि अब एमएनसी क्या करती है ना, एमएनसी वहां पे अपना ऑफिस सेटअप करती है जहां पर उसको कम से कम कीमत पे लेबर मिल जाए, कम से कम कीमत पे रॉ मटेरियल मिल जाए, कम से कम कीमत पे ट्रांसपोर्टेशन हो जाए, ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट बना पाए, है ना। तो ये क्या करती हैं, ये ऐसी जगह पर ऑफिस सेटअप करती हैं जैसे जहाँ पर कम सस्ते में लेबर यहाँ मिल रहा है तो यहाँ पे लेबर वाला काम करा लिया, सस्ते में रॉ मटेरियल यहाँ मिल रहा है तो ये वाली कंट्री में रॉ मटेरियल लिया है, सस्ते में ट्रांसपोर्टेशन वहाँ हो रहा है, मार्केट वहाँ पास पड़ता है तो वो वाली कंट्री में पैकेजिंग वगैरह कर ली और मार्केट में भेज दिया, है ना। तो इससे क्या है, ये प्रोडक्शन काफ़ी ज़्यादा लिंक होने लगा है, ठीक है। क्या होने लगा है, लिंक होने लगा है। इसी के साथ साथ में हमको ये भी देखने को मिलता है कि ये जो लिंकेज है ये किसके कारण से हुआ कि अब एमएनसी को जब लगने लगा कि यहाँ पे ये कर लूँ, यहाँ पे ये कर लूँ, तो वो अलग-अलग पैतरे अपनाने लगी, ठीक है। इससे लोकल कंपनी को काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होता है। जैसे कि कोई सी कंपनी एमएनसी अगर इंडिया में आती है तो यहाँ पे ऑलरेडी कोई सी लोकल कंपनी सेटअप है है ना, तो अगर वो कंपनी यहाँ पर आएगी, देखेगी सेम फील्ड में है, वो भी जूते बनाती है, हम भी जूते बनाते हैं, वो देख रही है कि इंडिया में तो ये फलाना फलाना कंपनी ऑलरेडी सेटअप है, तो वो आएगी तो उसके पास में तीन तरीके होंगे, या तो वो मेरी कंपनी खरीद ले, ठीक है, या मेरे से वो हाथ मिला ले, है ना, और भी दूसरे तरीके होते हैं, और तीसरा तरीका अभी हम बात करेंगे। बेसिकली किसी कंपनी के साथ में डील करने के एमएनसी के दो तरीके, या तो वो खरीद लेती है पूरी की पूरी कंपनी, या हाथ मिला लेती है कि चलो दोनों मिलके कर लेते हैं। अब इससे फ़ायदे कैसे हैं कि अगर खरीद लेती है तो चलो फिर भी पैसा मिला, और हाथ मिला लेती है तो हाथ मिलाएगी तो क्या करेगी, अपनी जो टेक्नोलॉजी उसके साथ में लेकर आई है वो भी यहाँ पे आएगी, ठीक है। साथ ही साथ में क्या होगा, टेक्नोलॉजी के साथ साथ में वो पैसा भी लेकर आएगी। एमएनसी के पास में बहुत पैसा होता है, तो वो क्या करते हैं, वो जैसे जहाँ पर भी जाते हैं तो वहाँ पर इन्वेस्टमेंट के लिए पैसा देते हैं कि भैया कंपनी से हाथ मिलाया, अब आपको जो भी मशीन प्रोडक्शन, जिससे प्रोडक्शन तेज़ हो, जिससे सारी चीज़ें अच्छे से हो सके, हम ये पैसा दे रहे हैं, आप खरीदो। तो लोकल कंपनी में बेनिफिट हो गई ना, है ना, उसका प्रोडक्शन बढ़ा, उसका अच्छा काम हुआ। लोकल कंपनी मतलब लोकल एरिया की कंपनी, मतलब लोकल कंपनी नहीं, मतलब जैसे इंडिया की लोकल कंपनी मतलब इंडिया की कंपनी, ठीक है, और वो बाहर की कंपनी, ऐसा, ठीक है। तो ऐसे करके क्या होने लगा, प्रोडक्शन इंटरलिंक होने लगा। और एमएनसीज क्या करती है, एमएनसी जो है वो जो छोटे मोटे प्रोड्यूसर्स हैं उनको क्या करती है, बड़े बड़े ऑर्डर्स दे देती हैं। फिर ऑर्डर बनाने के बाद में अपने ब्रांड नेम के साथ में चिपकाती हैं और पूरे के पूरे देश भर में, दुनिया भर में बेचती हैं। तो ये भी एक तरीका होता है एमएनसीज के काम करने का। कुल मिला के एमएनसीज को क्या चाहिए होता है, प्रॉफिट, ठीक है। तो वो किस तरीके से इंटरलिंक हो रहा है प्रोडक्शन जो है, एमएनसीज बाय कर लेती है कंपनी को, एमएनसीज कंपनी के साथ में हाथ मिला लेती है, स्मॉल प्रोड्यूसर्स को अपना काम दे देती है, ठीक है, एमएनसीज इन्वेस्ट करती है, अपने साथ में नई टेक्नोलॉजी लेके आती है। तो इस तरीके से प्रोडक्शन जो है वो अलग अलग कंपनीज, अलग अलग कंट्रीज में क्या हो रहा है, एक दूसरे से इंटरलिंक हो रहा है, यानी कि जुड़ रहा है। समझ में आया कि नहीं? अब ये फॉरेन ट्रेड और इंटीग्रेशन ऑफ मार्केट कैसे हुआ? पहले के ज़माने में वो बात अलग थी जब सिर्फ फिनिश्ड गुड इंडिया में बनता था या किसी भी कंट्री में बनता था और फिर बाहर बेचा जाता था, ठीक है। लेकिन अब क्या होने लगा है, अलग-अलग जगह पर भी आप क्या कर रहे हो, सामान को प्रोड्यूस कर रहे हो, ठीक है। तो फॉरेन ट्रेड इससे काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहा है, ठीक है। मतलब उधर से वो सामान लेके आना है, इधर से वो सामान भेजना है, है ना। मतलब आप अपनी कंट्री के साथ, जैसे अपने मार्केट में तो आप लेना देना कर ही रहे हो, लेकिन दूसरी कंट्री के मार्केट में भी आप लेना देना कर रहे हो, है ना। तो उनके मार्केट से भी आप इंटीग्रेट होते हो। एग्जाम्पल के लिए चाइनीज टॉयज़ का एग्जाम्पल ले सकते हो। इंडिया में जो चाइनी चाइना के खिलौने थे वो काफ़ी ज़्यादा फेमस हुए। कैसे हुए? क्योंकि फॉरेन ट्रेड बढ़ा। वहाँ से चाइना से जो चाइना के खिलौने हैं उनको इंडिया में भेजा जाता और इंडिया में बेचा जाता। अब इंडिया में बेचा जाता तो ये जो चाइनीज़ प्रोडक्ट्स थे इनकी क्वालिटी काफ़ी ढीली बोली थी, ठीक है, तो ये सस्ते थे। साथ ही में हमने इनके ऊपर कोई से भी इंपोर्ट पे टैक्स वगैरह नहीं लगाया हुआ था, तो जैसी कीमत में आते वैसी कीमत में यहाँ पे बाजार में बिकते, ठीक है। तो अब हम जो हैं यहाँ के, मान लो मैं इंडिया में रहने वाली हूँ, टॉय मेकिंग कंपनी हूँ, ठीक है, तो अब मेरा सामान नहीं बिक रहा, मैं इंडिया के लोग मेरा सामान नहीं खरीद रहे हैं, जो चाइना से सामान आ रहा है वो खरीदे, क्यों? क्योंकि वो सस्ता है, ठीक है। तो अब वहाँ का मार्केट और यहाँ का मार्केट इंटरलिंक हो गया, वहाँ के प्रोड्यूसर यहाँ का प्रोड्यूसर इंटरलिंक हो गया ना, मतलब हम एक दूसरे से कॉम्पीट कर रहे हैं, है ना, कि हमारा सामान बिके। समझ में आई बात? किसके कारण हो रहा है ये? फॉरेन ट्रेड के कारण हो रहा है। जब सामान एक कंट्री से दूसरी कंट्री में भेजा जा रहा है, भले ही हम मीलों दूर है एक दूसरे से, लेकिन क्या हो रहा है, हम एक दूसरे से कम्पीट कर पा रहे हैं। अब मुझे लगेगा कि यार इसकी क्वालिटी ऐसी है, सस्ते में दे रहा है, तो चलो मैं भी क्वालिटी को थोड़ा बहुत ऐसे करूँ, पैसे को थोड़ा बहुत ऐसे करूँ, ठीक है। तो हम कंपेयर कर रहे हैं और फिर मैं सामान बेच के देखूँ मेरा बिकता है कि नहीं बिकता है, क्लियर है कि नहीं? तो इस तरीके से फॉरेन ट्रेड के कारण मार्केट जो है वो इंटीग्रेट हो रहे हैं, इंटीग्रेट हो रहे हैं मतलब जुड़ रहे हैं, ठीक है, एक दूसरे से इंटीग्रेट हो रहे हैं। वहाँ का मार्केट, यहाँ का मार्केट, यहाँ का मार्केट, वहाँ का मार्केट, वहाँ का प्रोड्यूसर, यहाँ का प्रोड्यूसर, यहाँ का प्रोड्यूसर, वहाँ का प्रोड्यूसर, समझ में आया कि नहीं? वैसे बहुत सारी जगह पर ये चीज़ें चल रही है। साथ ही साथ में इसी से हमको एक टर्म समझ में आती है जो कि है Globalisation. Globalisation मतलब क्या होता है? जैसे एक छोटे से टर्म पे हम लेते हैं कि आपका नेबर है और आप हो, है ना, उनके यहाँ पे चीनी खत्म हो गई, आपने चीनी भेज दी, आपके यहाँ पे चाय पत्ती खत्म हो गई, उनने चाय पत्ती भेज दी, वो कुछ नया मॉडल लेके आए फ़ोन का, बताया भाभी भाभी ऐसा है, आपने बोला हाँ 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 ऐसा है, मैं भी लेके आऊँगी, है ना। आ, उनके यहाँ पे कोई सी ड्रेस आई या अपने यहाँ पे कोई सी ड्रेस है, कह रहे भाभी ऐसे लेके आए, कहाँ से लेके आए, बताऊँगी वहाँ से लेके आए। तो ये क्या हो रहा है, हम एक दूसरे के साथ में चीज़ें शेयर कर रहे हैं या एक दूसरे को सामान दे रहे हैं या बेच रहे हैं या कुछ भी कर सकते हैं। तो हम क्या कर रहे हैं, एक दूसरे से इंटरकनेक्ट हो रहे हैं, ठीक है। तो इसी नेबरहुड को अगर ऑल ओवर द वर्ल्ड लेके जाए, पूरे ग्लोब पे लेके जाए, जो कंट्रीज एक दूसरे की क्या है, नेबर्स ही है, सारी की सारी कंट्री नेबर ही समझ सकते हो आप पूरे के पूरे ग्लोब पे, है ना। तो ये कंट्रीज जितना ज़्यादा एक दूसरे से जुड़ी हुई रहेंगी, जितना ज़्यादा एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड रहेगी, उतना तेज़ Globalisation होगा। और ये जो जुड़ने की प्रोसेस है, कनेक्टेडनेस की जो प्रोसेस है, इसी को Globalisation कहा जाता है। किसके कारण से हुआ? एमएनसीज के कारण, क्योंकि एमएनसीज क्या करने लगी, अपना प्रोडक्शन दूसरी कंट्रीज में सेटअप करने लगी, है ना। तो जाहिर सी बात है उससे कंट्रीज जुड़ गई, ठीक है, कि यहाँ से सामान वहाँ बेचा, वहाँ से सामान यहाँ बेचा, यहाँ का सामान उधर किया, इधर का सामान उधर बेचा, ठीक है, उधर का इधर खरीद लिया। तो ये क्या है, ये किसके कारण हो रहा है, एमएनसीज के कारण हो रहा है, कंपनीज के कारण हो रहा है, इनके प्रोडक्शन के कारण हो रहा है। तो ऐसे Globalisation और ज़्यादा बढ़ते हुए दिखता है, ठीक है, समझ में आया। फॉरेन ट्रेड भी इज़ एन इंपॉर्टेंट फैक्टर जो कि Globalisation को लीड किया है, है ना। जितना ज़्यादा फॉरेन ट्रेड होगा उतना ज़्यादा Globalisation अच्छा होगा। अब यहाँ पर आपको पूछा जाता है कि ऐसे फैक्टर्स बताओ जिससे कि Globalisation में मदद मिली है, है ना। तो अब Globalisation का मतलब क्या है कि एक दूसरे से कंट्री का जुड़ना, यानी कि कंट्री का लिंक होना या इंटीग्रेट होना या उनका ट्रेड बहुत अच्छा चलना, है ना। या फिर अगर प्रोडक्शन एमएनसीज अलग-अलग जगह पर कर रही है तो प्रोडक्शन बहुत अच्छे से चलना, ठीक है। तो ये कब हो सकता है, जब दो फैक्टर्स हो, एक तो पहला टेक्नोलॉजी और दूसरा liberalisation of foreign trade and foreign investment. Technology ने कैसे मदद की Globalisation में, ये बताती हूँ। अगर टेक्नोलॉजी नहीं होती ना तो Globalisation इतना अच्छा होता भी नहीं। क्यों नहीं होता? क्योंकि टेक्नोलॉजी में आप देखो कि शिप्स आई, कंटेनर्स आए, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा सामान भर भर के सस्ते में बहुत आसानी से दूसरी कंट्रीज़ में भेज सकते हो। अगर ये टेक्नोलॉजी नहीं होती तो भेज पाते क्या? नहीं भेज पाते। साथ ही में अगर आपने प्रोडक्शन इधर उधर सेटअप करने की तो सोची, लेकिन मान लो आपको कोई डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़ रही है और फ़ोन होता ही नहीं, तो क्या आप वहाँ पर लेने जाते, फिर वहाँ से लेने जाते, फिर वहाँ से लेने जाते, तो ट्रैवल ही करते रह जाते और पैसा बचाने के चक्कर में तो और पैसा आपका बढ़ जाता, ठीक है, ट्रैवल में ही आपका इतना खर्चा हो जाता। लेकिन जब से टेक्नोलॉजी आई, फ़ोन कॉल्स हुए, है ना, अपना इंटरनेट आया, अपना कम्युनिकेशन आया, अपने लेटर्स वगैरह, जो भी जितनी भी टेक्नोलॉजी की चीज़ें हैं, इससे क्या हुआ, काफ़ी ज़्यादा आसानी हुई ट्रेड करने में, प्रोडक्शन करने में, एक दूसरे से लिंक होने में। तो जाहिर सी बात है Globalisation फिर उससे अच्छा होना ही है। समझ में आया कि नहीं? लोग मूव करने लगे, है ना, सामान मूव करने लगे, सारी चीज़ें बढ़िया से चलने लगी। इसी का दूसरा फैक्टर भी है लिबरलाइजेशन। क्या है कि जैसे हम तो कह रहे हैं कि प्रोडक्शन वहाँ पे करा लो, वहाँ पे करा लो, वहाँ पे करा लो, लेकिन कंट्रीज़ भी अलाउ करनी चाहिए ना इस चीज़ के लिए कि हाँ आप हमारे यहाँ पे प्रोडक्शन यूनिट डाल लो, ठीक है। तो इसी को क्या कहा जाता है, लिबरलाइजेशन कहलाता है, कहला कहा जाता है। अगर कंपनीज लिबरल रहेंगे कि हाँ आप हमारे यहाँ पे प्रोडक्शन कर लो, ठीक है, तो Globalisation अच्छा होगा। लेकिन कंट्रीज अगर रेस्ट्रिक्ट करेंगे कि नहीं, आपको अगर हमारे यहाँ पे सामान बेचना है तो उसके लिए टैक्स देना पड़ेगा, आपको हमारे यहाँ पे अगर प्रोडक्शन यूनिट डालनी है तो आपको फलाना फलाना चीज़ें करनी पड़ेगी, तो मतलब वो क्या कर रही है, रुकावट बन रही है, तो फिर Globalisation और ट्रेड जो है वो अच्छे से नहीं होगा, ठीक है। मतलब ट्रेड अच्छे से नहीं होगा, ट्रेड अच्छे से नहीं होगा तो Globalisation अच्छे से नहीं होगा, है ना। तो लिबरलाइजेशन भी is an important factor for Globalisation. अगर फॉरेन ट्रेड, इन्वेस्टमेंट ये सब लिबरल रहेंगे, यानी फ्री रहेंगे, बिना किसी रेस्ट्रिक्शन के रहेंगे, तो आसानी से Globalisation चलता रहेगा। अब होता यूँ है कि जो डेवलपिंग कंट्री रहती है, मतलब इनिशियली जैसे इंडिपेंडेंट हुआ, इंडिया इंडिपेंडेंट हुई, अब इंडिया जब इंडिपेंडेंट हुई तो हमारे यहाँ के प्रोड्यूसर्स सामान वगैरह बेचना करना ये सब मुश्किल था हमारे प्रोड्यूसर्स के लिए, नए से, नए शहर से खुद को शुरू करना, अपने आप को सेटअप करना। तो इनिशियली डेवलपिंग नेशंस क्या करते हैं, अपने आप के प्रोडक्शन को, अपने आप की कंट्री को, मार्केट को रेस्ट्रिक्ट कर लेते हैं। मतलब कि अगर कोई दूसरा सामान अगर हमारे यहाँ पे बेच रहा है, हमारे यहाँ पे भेज रहा है, तो उसको टैक्स देना पड़ेगा। ऐसा क्यों करते हैं वो? ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि अगर बिना टैक्स लगाए सामने वाले डेवलप्ड कंट्री का सामान अपने यहाँ पे आता है तो फिर अपने यहाँ के लोग वो सामान खरीदेंगे, अपने प्रोड्यूसर का सामान नहीं खरीदेंगे, है ना। हमको चाहिए कि हमारे प्रोड्यूसर्स का सामान बिके, ठीक है। एग्जाम्पल के तौर पर आप समझ सकते हो, जब आप छोटे होते हो, क्रॉलिंग स्टेज पे होते हो, तो आपके पेरेंट्स आपके पीछे पीछे घूमते हैं, आपको इधर उधर अकेले नहीं जाने देते हैं, आपको तोक तोक के घूमते हैं ताकि कोई कुचल ना दे, कोई चढ़ ना जाए, कोई मार ना दे, है ना, इसलिए ताकि क्योंकि आपको ज़रूरी है थोड़े समय के लिए रेस्ट्रिक्ट करना। लेकिन एक समय आता है जब आप चलने लगते हो, ठीक है, तो पेरेंट्स फिर रेस्ट्रिक्ट नहीं करते, कहते कि हाँ जा, थोड़ा गिर लगेगी, रो, कोई बात नहीं, लेकिन सीख जिंदगी कैसी है, है ना, इससे तेरी क्वालिटी इंप्रूव होगी, ठीक है, इससे तू मेच्योर बनेगा, बच्चों के साथ में खेल, समझ आएगा बच्चे कैसे बात करते हैं, क्या करते हैं, तो उससे दिमाग शार्प होगा, ठीक है, तो वो एक समय के बाद होने लगता है। सेम आप इसी चीज़ को इसमें भी ले सकते हो। कंट्रीज जब क्रॉलिंग स्टेज पे होती है यानी डेवलपिंग स्टेज पे होती है तो वो दूसरा सामान इंडिया अपनी कंट्री में नहीं आने देती। क्यों नहीं आने देती? क्योंकि उससे फिर जो प्रोड्यूसर्स हैं वो ग्रो नहीं कर पाएंगे, वो फिर डेवलपिंग नेशन का ही सामान खरीदेंगे लोग। लोगों को क्या समझ है, जो सस्ता मिल रहा है वो ले लिया, जिसकी क्वालिटी अच्छी वो ले ली। लेकिन अभी हम, हमको तो सेटअप होना ज़रूरी है ना, तो हम क्या करते हैं कि टैक्स लगा देते हैं, इंपोर्ट के ऊपर टैक्स लगा देते हैं, ताकि सामने वाला अगर सामान बेचे तो फिर उसको टैक्स पे करना पड़े तो या तो वो बेचेगा ही नहीं, और अगर टैक्स दे के भी बेचता है तो फिर उसका सामान ऑटोमेटिकली महंगा हो जाएगा, तो फिर लोग क्या करेंगे, हमारे प्रोड्यूसर्स का ही सामान खरीदेंगे। अब एक टाइम के बाद जब ये प्रोड्यूसर्स अच्छे हो गए, ठीक है, सक्षम हो गए, तो फिर क्या है, इस लिबरलाइज, इस, इस टैक्स को, इंपोर्ट पे टैक्स को, इनको सबको हटा दो और ट्रेड को क्या कर दो, लिबरलाइज कर दो। तो बाहर से जितना सामान आ रहा है आने दो, उनको बेचने दो, क्योंकि अब ये समय क्या है कि हमारे प्रोड्यूसर्स कंपटीशन फेस करें। जब वो कंपटीशन फेस करेंगे तो अपने आप क्वालिटी बढ़ेगी, अपना सामान भी बेच पाएंगे, फिर दूसरी जगह पे ये भी बेचेंगे, है ना, इस काबिल हो जाएंगे कि ये भी दूसरी जगह पे कॉम्पिटिशन बन सकते हैं, ठीक है। तो ऐसा हमको देखने को मिला है। 1991 के बाद में हमने ट्रेड लिबरलाइज कर दिया, उसके पहले हमने भी इम्पोर्ट पे टैक्सेस वगैरह लगा रखे थे, ठीक है। समझ में आया? तो liberalisation is a very important factor. Liberalisation से कंफ्यूज मत हो, लिबरलाइजेशन मतलब फ्री, मतलब ठीक होना, ऐसे लिबरल, हाँ ठीक है आ जाओ हमारे यहाँ बेच दो, हमसे ले जाओ, है ना, खरीद लो बेच लो, कोई टैक्स वगैरह देने की ज़रूरत नहीं है, ऐसा यार देना भी तो बहुत मिनिमम, ठीक है। तो ये क्या होता है, लिबरलाइजेशन। अब ऐसा है, ये जो लिबरलाइजेशन वाली प्रोसेस है ना, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन बहुत ज़्यादा प्रमोट करता है। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है जो कि सारी कंट्रीज़ को कहता है कि तुम ट्रेड लिबरलाइज कर दो, बिल्कुल फ्री रखो, हर कंट्री से दूसरी कंट्री में सामान आने जाने दो, है ना। लेकिन प्रॉब्लम क्या होती है, डेवलपिंग नेशंस शुरुआत में नहीं चाहते, है ना। और ये वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन किसने बनाया था, डेवलप्ड कंट्रीज ने बनाया था। जब डेवलप्ड कंट्रीज डेवलपिंग स्टेज पे थी तो उन्होंने भी क्या किया था, इंपोर्ट पे टैक्सेस वगैरह लगा रखे थे। लेकिन जब ये डेवलप्ड हो गई तो इनको क्या लगने लगा कि यार अपन सामान दूसरी कंट्री में बेचें, दूसरी कंट्री में जाने दें। तो फिर इन्होंने क्या प्लानिंग की कि चलो ऐसा करते हैं, सभी लोगों को कहते हैं कि ट्रेड को लिबरल कर दो ताकि हम आसानी से सामान बेच पाएंगे उनकी कंट्री में, है ना। लेकिन इन्होंने क्या किया कि दूसरों को तो बोल दिया कि तुम लिबरल हो जाओ, लेकिन खुद को लिबरल नहीं किया, है ना। खुद के इस पे इन्होंने इंपोर्ट पे टैक्सेस वगैरह लगा के रखे ताकि इनकी कंट्री में कोई आके आके सामान ना बेचे और इनका ही प्रोड्यूसर्स ग्रो होते रहे, है ना। तो ये तो गलत है, ठीक है। तो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन कहता है कि लिबरल कर दो ट्रेड को, लेकिन ऐसा देखा गया है कि वो डेवलप्ड नेशंस जो है वो लिबरल नहीं होते, वो दूसरे के यहाँ पे तो सामान बेचते रहते लेकिन अपने यहाँ पे सामान नहीं बेचने देते, ठीक है। तो ये Globalisation से थोड़ा सा हमको एक चीज़ देखने को मिली है यहाँ पे वर्ल्ड ट्रेड। इस पॉइंट को अभी हम उठाएंगे, लास्ट में पढ़ेंगे, ठीक है। तो इस पॉइंट को ध्यान रखना, डेवलप्ड और डेवलपिंग नेशन वाला, ठीक है।
Impact of Globalisation India में क्या है, तो अच्छा भी है बुरा भी है। अच्छा इम्पैक्ट क्या है कि काफ़ी ज़्यादा हमारी जो मल्टीनेशनल, हमारी जो कंपनीज थी, नॉर्मल सी कंपनीज थी, वो भी मल्टीनेशनल कंपनीज में परिवर्तित हो गई, है ना। साथ ही में हमारे यहाँ पे इन्वेस्टमेंट बहुत आया। अभी ऐसा देखा गया कि इंडिया में बहुत सारी बाहर की एम एन सीज इन्वेस्ट करने को तैयार है, क्योंकि हमारे यहाँ पे यूथ बहुत अच्छा है, है ना। हमारे यहाँ का यूथ है, काफ़ी अच्छा यूथ है, इंग्लिश स्पीकिंग यूथ है, बहुत एबल्ड है, स्किल्ड है हम लोग, तो हमारे यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करने के लिए बहुत ज़्यादा रेडी हैं, तो हम लोगों को बहुत फ़ायदा हुआ है इस चीज़ से, ठीक है। लेकिन नुकसान भी है। नुकसान कैसे है, जिन लोगों के पास में पैसा है, जिनके पास में एजुकेशन है, जिनके पास में स्किल है, उनको तो फ़ायदा ही फ़ायदा है। लेकिन जिनके पास में स्किल नहीं है, एजुकेशन नहीं है, जो धीरे धीरे करके अपने आप को सेटअप करें, उनको नुकसान है। Globalisation से क्या होता है कि बाहर की कंट्रीज आने लगती है और अपना काम यहाँ पे सेटअप करने लगती है। जो छोटा मोटा प्रोड्यूसर है, जो ऊपर उठ के आ रहा है, फिर उसका सामान कोई नहीं खरीदता, है ना, वो फिर दूसरी कंपनीज का सामान खरीदते हैं, तो फिर ऐसे में वो बनने से पहले ही डूब जाता है। साथ ही साथ में ऐसा देखा गया है कि ये जो कंपनीज हैं ये चाहती हैं कि इनका ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट हो, ठीक है, तो ये वर्कर को मेहनत का पैसा नहीं देते, ठीक है, उनकी कंडीशंस का ध्यान नहीं रखते, आ, कुछ तो भी सेफ्टी वेफ्टी है ही नहीं, कुछ तो भी काम चल रहा है, तो इसे ऑर्गेनाइज सेक्टर से अनऑर्गेनाइज सेक्टर में परिवर्तित होते हुए हमको दिख रहे हैं। तो ये दो फैक्टर्स हमको दिखे कि इम्पैक्ट ऑफ Globalisation अच्छा भी है और बुरा भी है। अगर अच्छा पूछा जाए तो आप अच्छी वाली चीज़ें लिख देना कि भैया वाइड वेराइटी ऑफ चॉइसेस मिल जाती है अब गुड्स में, है ना, प्रोड्यूसर्स कम्पीट कर पाते हैं, क्वालिटी इंक्रीज हो गई है, ठीक है, कुछ एम एन सीज, कुछ कंपनीज तो एम एन सीज बन गई है, इन्वेस्टमेंट बहुत अच्छा हो रहा है। लेकिन अगर नेगेटिव इफेक्ट पूछे तो कहना कि प्रोड्यूसर्स, स्मॉल प्रोड्यूसर्स ग्रो नहीं कर पाते और जो वर्किंग कंडीशंस है वो ख़राब होते जा रही है, because M N C जो है वो प्रॉफिट कंसर्न्ड है और वो ध्यान नहीं देती, ठीक है, ये चीज़ हमको देखने को मिली। अब स्ट्रगल ऑफ फेयर Globalisation की हम बात करें, क्योंकि Globalisation अब रियलिटी है, सच्चाई है, होना ही है, बाहर से कंपनीज आनी ही है, बाहर से कंपनी में ट्रेड होना ही है, तो फिर जिन लोगों को नुकसान हो रहा है उनका क्या करें, Globalisation को कैसे फेयर बनाएं, है ना। तो इसमें काम आता है गवर्नमेंट का। गवर्नमेंट को ध्यान रखना चाहिए, ऐसी पॉलिसीज़ बनानी चाहिए जिससे स्मॉल प्रोड्यूसर्स प्रोटेक्टेड रहे। अगर ज़रूरत लग रही है कि इन्वेस्टमेंट और फॉरेन ट्रेड पे बैरियर लगाना है, टैक्स लगाना है, तो बिल्कुल लगाओ, ठीक है, इनको प्रोटेक्ट करो। साथ ही में डब्ल्यू टी ओ से नेगोशिएट करना चाहिए, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन से, कि भैया डेवलप्ड नेशन में भी फिर आप ट्रेड को क्या करो, फ्री करवाओ। अगर हमारा फ्री करवा रहे हो तो इनका भी फ्री कराओ, ताकि ये हमारे यहाँ पे बेच पा रहे हैं तो हम भी तो इनके यहाँ पे बेच पाए सामान। हमारा सामान तो महंगा हो जाता है, फिर हमारा सामान इनकी कंट्री वाले खरीदते नहीं है, है ना। वर्कर लॉ, लेबर लॉ के ऊपर गवर्नमेंट ध्यान दे कि वर्किंग कंडीशंस अच्छी से बनी रहे, है ना। तो ये सारी चीज़ें हैं जिसके ऊपर काम किया जा सकता है और Globalisation को और फेयर बना सक, बनाया जा सकता है, यानी कि अच्छा बनाया जा सकता है, ताकि सभी लोगों को उससे फ़ायदा हो, किसी का नुकसान ना हो।
समझ में आया कि नहीं? तो ये है आपका पूरा chapter globalisation and the Indian economy. I hope पूरी तरीके से आपको क्लियर है, ठीक है। अब ये जो वीडियोस हैं ये आपके लिए क्विक रिविजन है, क्विक रिकैप है, है ना। इससे आंसर मत बनाना। ये आपका कैसा है, एग्जाम के पहले बैठते हैं ना हम लोग की फट से एक बार कोई बता दे कि क्या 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 सीरीज में है, क्या क्या किस टॉपिक में बोला है, उसके लिए ये वीडियो है, क्योंकि आपने पढ़ रखा है, आपको आता सब कुछ है, तो इसको सिर्फ रिवाइज करने के लिए अच्छे से आप अपने साथ में रख सकते हो और बना सकते हो। आई होप आपको अच्छे समझ में आया है। अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ में और चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगले वीडियो में।